Aeroflex industries limited का आ गया है आईपीओ। आज के इस वीडियो में हम बेसिक से लेके एडवांस सारे के सारे पॉइंट्स इस आईपीओ के रिलेटेड कवर करने वाले हैं, तो आपको आएगा बहुत ज्यादा मजा। वीडियो को लाइक अभी से ही कर दीजिएगा और अपने दोस्तों से शेयर करना मत भूलिएगा। अगर हम कंपनी की बात करें तो 1993 में कंपनी इंकॉर्पोरेट हुई थी। पहले कंपनी का नाम था Suyog intermediaries private limited. Company manufacture करती है और सप्लाई करती है environmental friendly metallic flexible flow solution products. Company का जो मेन प्लांट है वो है नवी मुंबई में, जो स्प्रेड हो रहा है 3,50,000 स्क्वायर फीट्स के भी ऊपर के एरिया में। अगर हम आईपीओ के रिलेटेड इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त को आईपीओ ओपन होगा, ट्वेंटी फोर्थ को क्लोज होगा, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को अलॉटमेंट डिसाइड हो जाएगा, रिफंड आना स्टार्ट हो जाएगा थर्टीएथ ऑफ अगस्त से। ऑफ लेटली कई बार हमें रिफंड मिलने में एक आध दिन का एक्स्ट्रा टाइम लग जाता है, तो उसमें टेंशन मत लीजिएगा। फाइनली आपको शेयर्स क्रिएट हो जाएंगे थर्टी फर्स्ट को और लिस्टिंग होगी फर्स्ट ऑफ सितंबर को। अगर हम लॉट साइज की बात करें तो रिटेल कैटेगरी में 130 शेयर्स का एक लॉट होगा, 14,040 रुपीस का एक लॉट होने वाला है। एचएनआई स्मॉल की कैटेगरी में आपको 15 लॉट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा, 15 लॉट्स का एक बास्केट बन जाएगा और एचएनआई बड़ी कैटेगरी के आपको अप्लाई करना पड़ेगा 72 लॉट्स के लिए। इस आईपीओ में किसी भी कैटेगरी में वन टाइम से ज्यादा अप्लाई करने का, फॉर एग्जाम्पल अगर आप एचएनआई स्मॉल में अप्लाई करना चाहते हो तो सिर्फ और सिर्फ 15 लॉट्स के लिए अप्लाई करना होता है, उसके ऊपर अप्लाई करने का कोई भी यूज नहीं होगा, क्योंकि ये आईपीओ बहुत ज्यादा उम्मीद है कि बहुत ज्यादा एक्सेस सब्सक्रिप्शन आने वाला है। आईपीओ से पहले प्रमोटर्स की होल्डिंग थी 91.09% पे और आईपीओ के बाद हो जाएगी 66.99%, 50% QIB, 15% HNI and balance 35% होने वाला है रिटेलर्स के लिए। एनएसई बीएसई दोनों पे लिस्टिंग होगी। 351 करोड़ का एक छोटा आईपीओ है जिसमें से 162 करोड़ होने वाला है फ्रेश इशू और बैलेंस होगा ऑफर फॉर सेल। आईपीओ का प्राइस बैंड है 102 से लेके 108। रिटेल में आपको हमेशा अप्लाई करना होता है कट ऑफ प्राइस के लिए और एचएनआई कैटेगरी में आपको 108 का प्राइस मेंशन करना पड़ेगा। इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल रेशियोज पे जाए उससे पहले फाइनेंशियल्स को चेकआउट कर लेते हैं। टोटल एसेट्स 2020 में थे 157 करोड़, जो बढ़ते बढ़ते 213 करोड़ पे पहुंच गए हैं। रेवेन्यू 144 करोड़ से बढ़ता बढ़ता 269 करोड़ पे पहुंच गया है। सबसे मेजर पॉइंट है इस कंपनी का, 4 करोड़ का प्रॉफिट था 2020 में, जो बढ़ते बढ़ते 30 करोड़ 30 करोड़ पे पहुंच गया है। जिस तरीके से कंपनी ने ग्रोथ दिखाई है पिछले कुछ समय पे, कंपनी हमसे ठीक ठाक वैल्यूएशन डिमांड करने वाली है, ये आपके ऑलरेडी माइंडसेट हो जाना चाहिए। नेटवर्थ 52 करोड़ से बढ़ते बढ़ते 114 करोड़ पे पहुंच गए हैं। टोटल बोरोइंग्स भी धीरे धीरे रिड्यूस हो रहा है, 63 करोड़ पे था 2020 पे, जो रिड्यूस होते होते 45 करोड़ पे पहुंच गए। नेट प्रॉफिट बढ़ रहा है, बोरोइंग्स कम हो रही है, दोनों पॉइंट्स पॉजिटिव हो जाते हैं। पी रेशियो हमारे लिए मिलने वाला है 40 का। मार्केट कैप रफली 1396 करोड़ का हो जाएगा। रिटर्न ऑन इक्विटी है 26.43%, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 31.91%।
डेट टू इक्विटी का रेशियो काफी कंट्रोल्ड है, 0.39 पे है एंड ईपीएस आ रही है 2.64 पे। मतलब इस कंपनी के फाइनेंशियल्स हमें काफी अच्छे दिख रहे हैं। कंपनी ने हल्का सा एक्सेस वैल्यूएशन मांगा है, मैं ये नहीं कहूंगा कि बहुत एक्सेस है, हल्का सा अच्छा वैल्यूएशन मांगा है, but it is absolutely okay. अगर हम यहाँ पे पीयर कंपैरिजन करें तो ये direct apple to apple comparison तो नहीं है, पर पहला कंपैरिजन हमें मिलता है पार्कर कॉर्पोरेशन का, जिसका पी रेशियो है 26 का, और सेकंड आ रहा है सीनियर पीएलसी जिसका पी रेशियो है 35.35 का। यहां पे इस कंपनी जिस वैल्यूएशन पे आईपीओ लाने की कोशिश कर रही है थोड़ा सा एक्सेस है, बिकॉज उसके फाइनेंशियल्स भी उसी तरीके से इंप्रूव कर रहे हैं, तो फाइनेंशियल हमें यहाँ पे बैकिंग मिल पा रही है। मैं मेरे पर्सनल ओपिनियन पे जाऊं उससे पहले अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है, डिस्क्रिप्शन को चेकआउट कर लीजिएगा। इवन अगर आप mutual funds में इन्वेस्ट करना चाहते हैं और हमारी टीम की कोई भी मदद चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। On the face of it ये एक ऐसा आईपीओ है कंक्लूजन करने के लिए जस्ट फॉर एजुकेशनल पर्पस, जिसमें इट इज ऑलमोस्ट सर्टन कि मैं यहां पे अप्लाई करने वाला हूं, और यह भी सर्टन है कि मैं पर्सनली यहां पे अप्लाई करूंगा एचएनआई कैटेगरी में। फर्स्ट डे पे ही ये फाइनल ऑलमोस्ट हो चुका है, फिर भी बाय चांस हमें सब्सक्रिप्शन में थोड़ा बहुत ऊपर नीचे देखने को मिला तो शायद बिग एचएनआई से स्मॉल एचएनआई पे शिफ्ट करना पड़ जाए। पर आज के दिन जितना मेरे पास लिमिटेड इंफॉर्मेशन है, जितना मेरा पर्सनल माइंडसेट कह रहा है, ये आईपीओ को मैं पर्सनली कंसिडर करने वाला हूं। आपका क्या ओपिनियन है कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा। As per sources grey market premium चल रहा है 40% के ऊपर का, और यहां पे लिस्टिंग की एक्सपेक्टेशंस आई फील 35% से लेके इवन 50% की यहां पे हो सकती है। तो एक interesting IPO to watch out हमारे सामने आ चुका है। अपने ओपिनियन को कमेंट करके बताना मत भूलिएगा। Happy learning and I will see you very soon.